Welcome to Jeevan Jyoti classes और मैं हूं vikesh kumar. तो आज हम करने वाले हैं NCERT solution exercise 8.2 introduction of trigonometry. तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो बोल रहा है कि sine sixty cos thirty plus sine thirty cos sixty. तो शुरू करते हैं। तो साइन सिक्सटी सबसे पहले हम वैल्यू लेंगे sine sixty equal to root three by two, sine sixty equal to root three by two and cos thirty equal to also root three by two, ठीक है। और sine thirty equal to one by two and cos sixty equal to also one by two. Clear है? तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे सबसे पहले वैल्यू पुट करते हैं, root three by two into root three by two plus one by two into one by two. तो ये हो गया three by four plus one by four equal to, LCM ले लेते हैं, three plus one four by four equal to one. ठीक है, तो हमारा पहला सॉल्यूशन हो गया, रिजल्ट आ गया वन। ठीक है, sine sixty cos thirty plus sine thirty cos sixty, इसका रिजल्ट आया वन। इसी तरह हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का टू क्या बोल रहा है, two tan square forty five plus cos square thirty minus sine square sixty. तो टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू पहले ले लेते हैं, tan forty five, tan forty five equal to होता है वन, तो two one whole square, cos thirty का वैल्यू हमें पता है root three by two whole square, sine sixty का वैल्यू भी होता है root three by two whole square. ठीक है, ये कट गया, तो two into one equal to two. ठीक है, तो इसका रिजल्ट क्या आएगा टू। इसी का देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो कॉस फोर्टी फाइव का वैल्यू होता है cos forty five equal to one by root two और sec thirty equal to two by root three.
क्लियर है? कॉसेक थर्टी का value cosec thirty equal to two, तो ये इनका वैल्यू है। तो वैल्यू पुट करते हैं, तो सबसे पहले आते हैं one by root two by two by root three plus two. ठीक है, सॉल्व करते हैं इसको, एलसीएम निकालते हैं। तो सबसे पहले आएगा root three two plus two root three. ठीक है, तो आया one by root two into root three by reciprocal हो जाएगा two plus two root three. तो हमारे पास क्या आया, root three by two root two plus two root six, ये आया। जब इसको हम रेशनलाइज करेंगे, देखते हैं रेशनलाइज करके क्या होता है। तो जब इसको हम रेशनलाइज करेंगे तो देखेंगे आएगा टू रूट, एक काम करते हैं मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पे टू कॉमन ले लेते हैं और उसके बाद मल्टीप्लाई कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली कर लीजिए। Two root six minus two root two by two root six minus two root two. Clear है? इसको रफ कर देता हूं मैं। तो क्या आया result, two root eighteen minus two root six by A plus B into A minus B A square, यानी अगर इसका स्क्वायर करेंगे तो आ गया ट्वेंटी फोर माइनस इसका स्क्वायर करेंगे तो आ गया आपके पास टू टू जा फोर टू जा एट। तो रिजल्ट में ये आ गया। अब इसको और सॉल्व करते हैं, देखते हैं कि कॉमन क्या हो सकता है। इससे अगर कॉमन लेंगे तो क्या होगा, टू रूट सिक्स कॉमन ले सकते हैं चाहे तो, या फिर कॉमन लेते हैं पर सबसे पहले ले लो two root over eighteen minus root over six by ये क्या आया सिक्सटीन, कट गया। तो हमारे पास आया root over eighteen minus root over six by eight. ठीक है, जो फाइनल रिजल्ट आएगा इसको अगर ब्रेक करेंगे तो इसको लिख सकते हैं क्या, नाइन इंटू टू यानी थ्री रूट टू लिख दीजिए, और ये हो गया रूट सिक्स बाई एट। जो फाइनल रिजल्ट आया वो आया three root two minus root six by eight. तो ये हो गया आंसर।
ठीक है, तो इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोल रहा है, sine thirty tan forty five minus cosec sixty by sec thirty plus cos sixty plus cot forty five. देखिए इस सबका वैल्यू मैं बता चुका हूँ, कॉट फोर्टी फाइव का वैल्यू सिर्फ बाकी है, तो कॉट फोर्टी फाइव भी लिख सकते हैं, cot forty five equal to one by root two. ठीक है, वैल्यू पुट करते हैं तो सबसे पहले आते हैं साइन थर्टी, तो साइन थर्टी क्या हो गया, one by two plus one cosec sixty, ठीक है, टू बाई रूट थ्री। नीचे आते हैं, ये हो गया सेक थर्टी, सेक थर्टी का वैल्यू क्या हो गया, two by root three plus cos sixty का भी value one by two plus one. ठीक है, तो यहाँ देखने वाली बात ये है कि इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो आएगा हमारे पास three by two minus two by root three. Clear है, और इसको ऐड करेंगे तो ये भी आएगा थ्री बाई टू। ठीक है, इन दोनों को वन बाई टू और वन को ऐड करेंगे तो क्या आएगा थ्री बाई टू। ये क्या है, प्लस में है, प्लस में है टू बाई रूट थ्री। इसको बाद में इसलिए लिखे कि ऊपर और नीचे दोनों सेम तरह दिखे ताकि रेशनलाइज करने में आसानी हो। ठीक है, तो एक तरह से बोल सकते हैं ये क्या है, A minus B A plus B. ठीक है, तो इसको रेशनलाइज करते हैं इसी फॉर्म में, तो होगा three by two minus two by root three by three by two minus two by root three. Clear है, जब इसको रेशनलाइज किए तो क्या बना, three minus two two by root three whole square by A plus B minus sorry A square minus B square. तो इसका स्क्वायर करेंगे तो आएगा nine by four, directly square कर देते हैं, माइनस इसका स्क्वायर करेंगे तो आएगा फोर बाई थ्री। तो इसको सॉल्व कर लो, nine by four A square four by three B square minus two A B, two A B. Clear है, बाई इसको भी एलसीएम ले सकते हैं अगर चाहे तो, तो एलसीएम लोगे तो क्या आएगा ट्वेल्व, ठीक है, ट्वेंटी सेवन माइनस, ठीक है, ये क्या है अपने पास सिक्सटीन, और सॉल्व करते हैं इसको तो ये भी आ गया आपके पास। अगर इसका भी एलसीएम लेते हैं तो ये कितना आएगा, तो ये हमारे पास आ गया nine by four plus four by three minus, अगर इसको काट दें तो बोल सकते हैं टू रूट थ्री, क्योंकि रूट थ्री से थ्री कटेगा रूट थ्री टाइम्स, तो ये हो गया two root three by eleven by twelve. अगर इसको और थोड़ा सॉल्व करें तो हमारे पास भी सेम आएगा, ये आएगा, बस इसको ऐड करना है। यहाँ पे क्या करना है, ऐड करना है, क्योंकि इसका भी एलसीएम सेम होगा। तो अगर इसका एलसीएम निकालने चले तो हमारे पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, हमारे पास रिजल्ट आएगा ट्वेंटी सेवन प्लस सिक्सटीन, तो twenty seven plus sixteen equal to forty three, ये हो गया फोर्टी थ्री, ठीक है, minus twenty four root three by twelve, eleven by twelve cut गया। तो हमारा फाइनल रिजल्ट आया forty three minus twenty four root three by eleven, ठीक है। जो हमारा फाइनल रिजल्ट है वो क्या है, forty three minus twenty four root three by eleven answer, ठीक है। तो ये फाइनल रिजल्ट आया। आई होप समझ गए होंगे। यहाँ पे हमने एक स्किप कर दिया है, यहाँ पे एलसीएम लेके आप सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी सेवन माइनस सिक्सटी है तो ऊपर में होगा ट्वेंटी सेवन प्लस सिक्सटीन, जिसको डायरेक्ट ऐड कर दिया मैं, फोर्टी थ्री हो गया। तो ये हमारा फाइनल रिजल्ट आया। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब वैल्यू हम पहले से बता रखे हैं, cos square sixty, cos sixty का वैल्यू क्या होगा, one by two, one by two का होल स्क्वायर, ठीक है। Four sec thirty, sec thirty का वैल्यू होता है two by root three, two by root three whole square. Forty five, forty five का टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू वन, वन का होल स्क्वायर। इसी तरह नीचे देखते हैं, साइन थर्टी का value one by two, one by two का होल स्क्वायर। कॉस थर्टी का वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू, तो रूट थ्री बाई टू का होल स्क्वायर, ठीक है। चलिए इसका स्क्वायर कर लेते हैं, तो ये आएगा फाइव बाई फोर, और इसको अगर हम टू टू या सिक्सटीन बाई रूट थ्री का स्क्वायर थ्री माइनस वन, और ये one by four plus three by four, तो इसको सॉल्व करते हैं, एलसीएम आया ट्वेल्व, ठीक है। तो एलसीएम अगर ट्वेल्व आया तो ये कितना हो गया, फिफ्टीन और ये हो गया सिक्सटी फोर माइनस वन, तो ये हो गया twelve by four by four, ये तो कट गया। तो फाइनल रिजल्ट क्या आना है अपने पास, सिक्सटी सेवन बाई ट्वेल्व। तो ये हो गया आंसर, क्या आया सिक्सटी सेवन बाई ट्वेल्व। तो question number five sixty seven by twelve. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो क्या बोल रहा है, two tan thirty by one plus tan square thirty, इन चारों में से किसके इक्वल है? ऑप्शनल क्वेश्चन है, तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले two tan thirty by one plus tan square thirty, तो टेन थर्टी का वैल्यू क्या होता है, tan thirty equal to, tan thirty equal to होता है वन बाई रूट थ्री। क्या होता है, वन बाई रूट थ्री। तो इसको वैल्यू रखते हैं अपन two into one by root three by one plus one by root three का होल स्क्वायर, तो आया two by root three by one plus one by three, two by root three, three plus one by three, तो two by root three, three by four, तो हमारे पास आया three by two root three. Clear है। अब इसको रेशनलाइज कर देते हैं अगर, तो क्या आएगा, ठीक है, तो रेशनलाइज करने पर हमारे पास आ जा रहा है three root three by six, यानी रूट थ्री बाई टू। और रूट थ्री बाई टू किसकी वैल्यू होती है, साइन सिक्सटी और कॉस थर्टी की। ठीक है, तो हमारे पास ऑप्शन में कौन है, साइन सिक्सटी, कॉस थर्टी तो है नहीं, तो आंसर होगा ए। ओके, तो साइन सिक्सटी कॉस थर्टी की वैल्यू है, ऑप्शन में कॉस थर्टी नहीं है, तो आंसर क्या होगा, साइन सिक्सटी। तो क्वेश्चन नंबर टू की तरफ देखते हैं, क्या बोल रहा है, one minus tan square forty five by one plus tan square forty five, ये किसके इक्वल है। तो टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू रख लेते हैं पहले, तो टेन फोर्टी फाइव का अगर वैल्यू रखेंगे यहाँ पे, तो tan forty five equal to one, और वन का स्क्वायर करो तो वन ही आएगा, यहाँ पर भी वन का स्क्वायर करो तो भी वन आएगा, यानी one minus one by one plus one, तो वन माइनस वन क्या हो गया, जीरो। अब one by one plus one two, तो zero by something is equal to zero, तो ये किसके बराबर है, जीरो के बराबर है। आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। उसी तरह आते हैं sine two A equal to two sine A is true, ठीक है, तो ए के किस वैल्यू के लिए ये बात सही है? अगर मान लेते हैं सही है तो ए की कौन सी वैल्यू है जिसके लिए ये सही है? Sine two A equal to two sine A. Clear है? देखते हैं। देखो सबसे पहली बात कि अगर साइन जीरो का वैल्यू जो होता है वो जीरो होता है, ठीक है, और जीरो में कुछ भी मल्टीप्लाई करो, डिवाइड करो, कुछ भी करो, उसका वैल्यू क्या आएगा? जीरो। तो अगर by the way sine two A है, ठीक है, टू ए, तो अगर ए की जगह हम जीरो ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं? जीरो, तो साइन टू इंटू जीरो यानी क्या होगा? जीरो। तो साइन जीरो का वैल्यू क्या होता है? जीरो। उसी तरह अगर हम आर एच एस में देखते हैं, ठीक है, आर एच एस में क्या देखेंगे? टू साइन ए, ए की जगह क्या है? जीरो, तो साइन जीरो का वैल्यू क्या होगा? जीरो। जीरो में किसी चीज से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी क्या आएगा? जीरो। यानी कि ए का वैल्यू अगर हम जीरो लेंगे तो ये वेरीफाई हो जाएगा, ये सत्य है, तो ए इक्वल टू जीरो, ठीक है, ऑप्शन भी ए ही होगा। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोल रहा है? Two tan thirty by one minus tan square thirty, ठीक है, इसकी वैल्यू फाइंड करना है। देखो टेन थर्टी का वैल्यू अपन बता चुके हैं, टेन थर्टी इक्वल टू क्या होता है? One by root three by one minus one by root three का होल स्क्वायर, ठीक है, तो ये आ गया टू बाई रूट थ्री, ये आ गया one by three, two by root three, ये आ गया three minus one by root three, sorry three, तो आ गया two by root three by two by root three, तो two by root three into three by two cut गया, ये भी कट गया, तो फाइनल रिजल्ट आ गया रूट थ्री। तो रूट थ्री किसका वैल्यू होता है? रूट थ्री जो वैल्यू होता है वो टेन सिक्सटी का वैल्यू होता है, tan sixty equal to root three, ठीक है, तो रिजल्ट आंसर क्या होगा? सी, टेन सिक्सटी। क्लियर है? रिजल्ट होगा tan sixty equal to root three, यानी आंसर होगा सी। तो यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद आते हैं next question, question number three. क्या बोल रहा है कि if tan A plus B equal to root three, बोला कि tan A plus B equal to root three, तो एक चीज तो हमें पता है कि टेन थ्री किसका वैल्यू होता है, टेन सिक्सटी का वैल्यू होता है। टेन सिक्सटी इक्वल टू क्या होता है, रूट थ्री। तो बोल सकते हैं कि A plus B equal to सिक्सटी डिग्री, ठीक है। उसी तरह टेन ए माइनस बी, इसकी वैल्यू क्या है, वन बाई रूट थ्री है, और टेन थर्टी का वैल्यू क्या होता है, टेन थर्टी का वैल्यू होता है वन बाई रूट थ्री, यानी A minus B equal to क्या होगा, थर्टी डिग्री होगा, ठीक है। तो इक्वेशन वन और टू को ऐड करो, सॉल्व करो लीनियर इक्वेशन से, ठीक है। तो जब इक्वेशन वन और टू को ऐड करेंगे तो क्या होगा, A plus B equal to sixty और A minus B equal to thirty, ठीक है। ऐड किए, two A equal to ninety, A equal to forty five. तो ए प्लस बी, ठीक है, क्या है, सिक्सटी डिग्री है इक्वेशन वन में, और ए का वैल्यू क्या आया, फोर्टी फाइव आया है, तो बी का वैल्यू क्या होगा, B equal to sixty minus forty five equal to fifteen degree. तो ए का वैल्यू आ गया फोर्टी फाइव और बी का वैल्यू आ गया फिफ्टीन डिग्री, ठीक है। हमें क्या फाइंड करना था, ए और बी फाइंड करना था, तो आंसर हो गया। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोल रहा है, state whether the following statement are true और फॉल्स, जस्टिफाई योर आंसर। तो जो पहला क्वेश्चन बोल रहा है वो बोल रहा है sine A plus B equal to sine A plus sine B. देखिए अगर इसको जानना है कि ये पूरी तरह से ट्रूथ है कि नहीं, तो ए और बी, ठीक है, इसका कोई ना कोई वैल्यू ले लेते हैं। मान लो ए इक्वल टू ले लिए सिक्सटी और बी इक्वल टू ले लिए थर्टी, क्लियर है। तो साइन ए प्लस बी यानी कि सिक्सटी प्लस थर्टी, ठीक है, ये हो गया आपका एल एच एस। तो sixty plus thirty equal to ninety, तो साइन नाइन्टी का वैल्यू क्या होता है, वन, क्लियर है। अब आर एच एस में चलते हैं, क्या बोल रहा है, sine A plus sine B, तो साइन ए यानी sine sixty plus sine thirty, और साइन सिक्सटी का वैल्यू क्या होता है, रूट थ्री बाई टू, और साइन थर्टी का वैल्यू क्या होता है, वन बाई टू। तो रिजल्ट आ गया root three plus one by two, और एल एच एस में आया है वन और आर एच एस में आया root three plus one by two, तो L H S R H S equal है ही नहीं, does not equal to R H S, यानी कि sine A plus B does not equal to sine A plus sine B. Clear है? The value of sine theta is increases as the theta increase. अगर साइन थीटा के वैल्यू को इंक्रीज करते हैं तो थीटा भी इंक्रीज होगा। ठीक है, बिल्कुल सही है। चलिए देख लेते हैं। मान लो साइन जीरो का वैल्यू लेते हैं हम, ठीक है, थीटा की जगह क्या लेते हैं, जीरो, तो जीरो आया। साइन थर्टी यानी थीटा इक्वल टू, यहाँ पर तो जीरो लिया था, यहाँ पे थीटा इक्वल टू हमने थर्टी ले लिया, तो इसकी वैल्यू क्या हो गई, वन बाई टू। यहाँ पे theta equal to forty five ले लेते हैं, साइन फोर्टी फाइव का वैल्यू क्या होगा, वन बाई रूट टू। अगर थीटा सिक्सटी लेते हैं तो ये आ गया साइन सिक्सटी, और साइन सिक्सटी का वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू। तो जैसे जैसे थीटा इंक्रीज हुआ, ठीक है, बोल सकते हैं जैसे जैसे थीटा इंक्रीज हुआ उसी तरह इसकी वैल्यू भी इंक्रीज हो गई। जीरो से बड़ा है one by two, one by two से बड़ा है one by root two, one by root two से बड़ा है रूट थ्री बाई टू, ठीक है। तो अगर थीटा इंक्रीज होता है तो साइन थीटा की वैल्यू भी इंक्रीज होगा, सही है, ठीक है। पहले में तो फॉल्स आई थी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, क्या बोल रहा है, the value of cos theta increases as theta increases. ये केस सीधे उल्टा होता है। अगर थीटा का वैल्यू जीरो लेते हैं, ठीक है, तो कॉस जीरो का वैल्यू हो जाएगा हमारे पास वन, और वही अगर थीटा का वैल्यू थर्टी लेते हैं तो कॉस थर्टी इक्वल टू हो जाएगा root over three by two, और थीटा का वैल्यू फोर्टी फाइव लेते हैं तो कॉस फोर्टी फाइव का जो वैल्यू होगा वो होगा वन बाई रूट टू। और इसी तरह थीटा का वैल्यू सिक्सटी लेते हैं तो कॉस सिक्सटी यानी कॉस थीटा का वैल्यू होगा वन बाई टू। तो जैसे जैसे थीटा बढ़ रहा है, ठीक है, थीटा जो है जैसे जैसे बढ़ रहा है, जीरो से थर्टी, थर्टी से फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव से सिक्सटी, वैसे वैसे कॉस थीटा का वैल्यू जो है वो कम हो रहा है, यानी डिक्रीजिंग फॉर्म में चल रहा है, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, फॉल्स होगा। इंक्रीज होने के बजाय डायरेक्टली क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है।
बोल रहा है कि sine theta equal to cos theta for all value of theta, no false, ये पॉसिबल नहीं है। साइन थीटा और कॉस थीटा कुछ ही कंडीशन में इक्वल हो सकता है। साइन थीटा इक्वल टू होता है कॉस 90 माइनस थीटा, क्लियर है? क्या होता है कॉस 90 माइनस थीटा। तो हमें क्या बोल रहा है कि साइन थीटा और कॉस थीटा दोनों इक्वल है, ठीक है। तो थीटा का वैल्यू ऑल के लिए क्या हो, sine theta equal to cos 90 minus theta, ठीक है। अगर कॉस 90 माइनस थीटा होगा तो साइन थीटा और कॉस थीटा अगर इक्वल है, मान लो इक्वल है, तो cos theta equal to cos 90 minus theta हो जाएगा, होगा कि नहीं? तो अगर कॉस थीटा और कॉस 90 माइनस थीटा इक्वल है तो theta equal to 90 minus theta, ये इधर आके प्लस हो गया तो theta plus theta equal to 90, two theta equal to 90 और थीटा इक्वल टू 45। तो अगर थीटा का वैल्यू 45 है, if theta equal to 45, तो sine theta equal to cos theta one by root two. तो सिर्फ इसी वैल्यू के लिए थीटा का वैल्यू 45 के लिए ही इक्वल है, इस सब के लिए इक्वल नहीं है। नेक्स्ट आते हैं cot A is not defined for A angle zero. Okay, देख लेता हूं मैं। तो कॉट ए, ठीक है, नॉट डिफाइंड होता है, देखता हूं। तो कॉट ए इक्वल टू क्या बोल सकते हैं, वन बाई टेन ए बोल सकते हैं, ठीक है, वन बाई टेन ए, और ए का वैल्यू जीरो है तो टेन जीरो इक्वल टू होता है zero, tan zero equal to zero, clear है। तो अगर ए का वैल्यू हम जीरो रखते हैं टेन जीरो, तो क्या बोल सकते हैं, cot A equal to one by tan zero, यानी cot A equal to one by zero. और डिनोमिनेटर में अगर जीरो आ गया तो ये क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइंड हो जाएगा, cot A equal to not defined, ठीक है, ट्रू। तो ये हमारे थे exercise 8.2 introduction of trigonometric ratio. तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।